नमस्कार, News स्टेशन में आपका स्वागत है। इस समय की बात करें तो बड़ी चिंता की बात है तमिलनाडु के लिए, पांडिचेरी के लिए, यानी पुडुचेरी के लिए। यहाँ पर हम आपको दिखाना चाह रहे हैं कि किस तरीके से एक साइक्लोन भारत की तरफ बढ़ रहा है। यहाँ पर जो ताज़ा सैटेलाइट इमेजरी है, अगर उस पर नज़र डालें तो यहाँ पर बड़ी आसानी से आप देख सकते हैं कि किस तरीके से बादल उमड़ घुमड़ रहे हैं। ज़बरदस्त तरीके से ये एक्टिविटी चल रही है और अभी तक के जो अनुमान थे, ये कहा जा रहा था कि सीवियर साइक्लोन होगा, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि वेरी सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म बन जाएगा। यानी जब ये तूफान समंदर के तट को पार करेगा पांडिचेरी के पास में, पुदुचेरी के पास में, तब इसमें हवाओं की रफ्तार बहुत ज़्यादा होगी। और यहाँ पर मैं कुछ चीज़ें दिखाना चाह रहा हूँ। देखिए किस तरीके से स्पाइरल बैंड्स दिख रहे हैं, दूर तक ये बादल जा रहे हैं और जो मूवमेंट है आप देख सकते हैं किस तरीके का मूवमेंट है। तो ये बादल और ज़्यादा उमड़ घुमड़ रहे हैं, ज़बरदस्त तरीके से उमड़ घुमड़ रहे हैं। और यहाँ पर जो ताज़ा मौसम विभाग का बुलेटिन है वो कह रहा है कि जो अ, समंदर की लहरें हैं वो काफ़ी तेज़ी से ऊपर उठेंगी। और यहाँ पर पूरी एक्टिविटी दिखाई जा रही है कि किस तरीके से पुदुचेरी के आसपास का जो समंदर है कितना तेज़ी से ऊपर उठेगा। जो येलो कलर आपको दिख रहा है वहाँ पर सबसे ज़्यादा एक्टिविटी होगी, यानी एक बड़े इलाके में एक्टिविटी हो रही है। और किन-किन जगहों पर समंदर से सावधान रहने की ज़रूरत है तो आप समझ सकते हैं। यहाँ पर पूरा बुलेटिन दिया गया है। कांचीपुरम, कांचीपुरम में जो स्टार्म सर्ज होगी वो आधा मीटर से ज़्यादा होगी। और दूसरी जगहों की बात करें, चेयूर जो कांचीपुरम में है, इसी तरीके से कडलोर, कडलोर में भी समंदर की ऊंची ऊंची लहरें उठेंगी। और इसी तरीके से और जगहों की बात की जा रही, नागेपट्टनम की बात की जा रही, तो इस, इसके लिए एक तरीके से चेतावनी जारी की गई है। साथ ही साथ यहाँ पर अगर ताज़ा बुलेटिन पर नज़र डालें तो बिल्कुल कहा जा रहा है कि किस तरीके से ये तूफान कैसे कैसे आगे बढ़ेगा, किस किस तरीके से तमाम लोगों पर इसका असर होगा। अगर हम चेन्नई की बात करें या चेन्नई से लेकर पुडुचेरी तक की बात करते हैं तो हर जगह पर समंदर अशांत हो चुका है और जगह-जगह पर बादल नजर आ रहे हैं। जब समंदर की तरफ आप नजर डालेंगे तो ऐसा लगेगा कि घने बादल बड़ी तेजी से चले आ रहे हैं और ये वाकई डराने वाला दृश्य है और कहीं ना कहीं इससे डरना भी चाहिए। चलिए हम आपको दिखाते हैं कि क्या स्थिति है। तो यहाँ पर मौसम विभाग कह रहा है कि 25 नवंबर को देर शाम को ये तूफान वेरी सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म के तौर पर जो विंड स्पीड इसमें होगी 120 से 130 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार होगी जब ये समंदर के तट को पार करेगा। कहाँ पर पार करेगा? ये पार करेगा कराईकल और मामल्लपुरम या महाबलीपुरम जिसको आप बोलते हैं, उन दोनों के बीच में पुदुचेरी के आसपास, यानी पुदुचेरी के लोगों को काफ़ी सतर्क रहने की ज़रूरत है और उनके लिए वार्निंग है। तो वाकई पुदुचेरी के लिए बड़ी चिंता की बात है। और यहाँ पर पूरी स्पीड दी गई है, किस तरीके की स्पीड होगी। अभी की बात करें तो 80-90 किलोमीटर प्रति घंटा और गस्टिंग 100 तक जा रही है 105। उसके बाद ये धीरे धीरे सीवियर साइक्लोनिक स्टार्म हो जाएगा। यानी अब की बात करें, इस समय की बात करें तो सीवियर साइक्लोनिक स्टार्म बन चुका है और इसमें जो हवाओं की रफ्तार है वो 105 किलोमीटर प्रति घंटे तक जा रही है और गस्टिंग 115 किलोमीटर प्रति घंटे की जा रही है। साथ ही साथ 25 तारीख तक ये रफ्तार बढ़ती रहेगी, लगातार बढ़ेगी। ये देखिए 145 किलोमीटर प्रति घंटे की गस्टिंग जाएगी और 25 तारीख को ही ये शाम को ये हिट करेगा, यानी देर शाम को हिट करेगा तो वेरी सीवियर साइक्लोनिक स्टार्म होगा। और उसके बाद जब हिट करेगा तो तुरंत कमजोर नहीं पड़ जाएगा, कई घंटों तक परेशानी देगा और 26 तारीख को जाकर ये डिप्रेशन बनेगा। तो ये वाकई चिंता की बात है। चिंता की बात इसलिए है क्योंकि पुडुचेरी की बात करें तो पुडुचेरी में एक बड़ी आबादी रहती है, साथ ही साथ चेन्नई की बात करते हैं तो चेन्नई में एक बड़ी आबादी है और समंदर के तट के किनारे किनारे जो लोग रह रहे हैं उनके लिए चेतावनी जारी कर दी गई है और पूरी तरीके से चेतावनी जारी की गई है क्योंकि भारी से बहुत भारी बारिश होने का अंदेशा है। क्योंकि ये सिस्टम इसमें थोड़ा सा ठहराव आया है, क्योंकि जब भी साइक्लोन समंदर के अंदर जितनी देर रहेगा उतना ही ताकतवर हो जाएगा। तो ये मौसम विभाग का कहना है कि ये तूफान और ज़्यादा ताकतवर हो रहा है। तो निश्चित तौर पर लोगों को सतर्क रहने की ज़रूरत है। समंदर तट के किनारे ना जाएं, जो मछुआरे समंदर में हैं उनको तुरंत अपने जगह पर लौट आना चाहिए और समंदर में जाने की हिमाकत नहीं करनी चाहिए, क्योंकि इस समय समंदर नाराज है। क्योंकि इस समय की अगर हम बात करते हैं तो मौसम खराब है और ज़बरदस्त तरीके से खराब है। तो अगले 24 से 48 घंटे तमिलनाडु, पुडुचेरी, आंध्र प्रदेश और हम कह सकते हैं तेलंगाना, कर्नाटक, इन सब के लिए चिंताजनक हैं और लगातार नज़र रखी जा रही है मौसम पर और मौसम विभाग समय समय पर चेतावनी दे रहा है, समय समय पर बुलेटिन दे रहा है। तो हम आपको अपडेट करते रहेंगे। इस चैनल पर आप लगातार अपडेट पाएंगे और हर बार जो कुछ नया होगा वो हम आपको दिखाएंगे। तो देखते रहिए News स्टेशन, फिर मिलेंगे दोबारा।